पवन सिंग जैसा वीडियो क्यों नहीं बनाते हैं ऐसा कहना है कि सारी लाल यादों के बहुत सारे फैंस का जी हाँ आपने पवन सिंग के वीडियो की क्लियरिटी देखी होगी सारे वीडियो एचडी आते हैं और उनकी क्लियरिटी दोनों बहुत ही दमदार होती हैं फिल्मों की तरह होती हैं वो गाने फिल्मों की तरह लगते हैं ऐसे लगते हैं कि आप फिल्मों के गाने सुन रहे ह और अब बस इसी का ख्याल रखते हुए खेसारी के कुछ फ्रेंस ऐसे हैं जो ये कहते हैं खेसारी क्यों नहीं पवन सिंग जैसे clear वीडियो और HD वीडियो लेकर आए आपको यहां ये भी मता दे कि पवन सिंग अपने वीडियो कौलिटी और HD वीडियो के लिए अपने गानो उठा लेजिए उसमें आपको ये फिल होगा कि आप किसी पिक्चर का या फिर आप किसी बॉलेवुड के गाने किसी हिंदी गाने को देखने इस तरह की clarity होती है जो कि पवन सिंग के सारे गानों को rich बनाती है लेकिन ऐसी quality खेसारी लाल यादों के गानों में नहीं देखी जाती है इसका खुद खेसारी के fans भी complain कर रहे हैं उनका यह कहना है कि पवन सिंग जैसी video quality होनी चाहिए पवन सिंग चार ही गाने लाते हैं दो ही गाने लाते हैं लेकिन इसी quality और clarity बहुत अच्छी है जिसके देखने के बाद यह लगता है कि आप कुछ अच्छा देख रह है कि कोई अच्छी picturization है उससे पहले खेसारी के दो ऐसे वीडियो थे जो सिर्फ सोफे पे ही सूट हो गये थे एक में काजल रागवानी थी तो दूसरे में गुन्यनपंत थी और एक ही सेट पर वो पूरा वीडियो सूट कर लिया गया था एक ही सोफे पर दो गाने सूट ह हो गयते इसके वज़े से खेसारी के बहुत सारे फैंस ऐसे हैं जिनों ने इसका विरोध किया कि इस तरह के लोगों के साथ खेसारी को काम नहीं करना चाहिए जो उनके टैलेंट का भरपूर यूज नहीं कर पाते साथ ही आपको एक और बात बताते हैं महादेव का दिवान रिलीज हुआ और इसके व्यू सत्रा थे तब इसे लाइक करने में जो दूसरा लाइक था वो खेसारी के फैंस का ही था आपको पवंसिन का कौन सा गाना पसंद है हमें अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा बहुत तरी जगत की होट और मसाले दर वोसत के लिए हमें सब्सक्राइब करना मिर्शिल ना भूलियों